हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। आज के क्लास में हम Class 12th वालों के लिए न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले क्लास में ट्वेल्थ वालों का पूरा हमने सिलेबस बता दिया था, बताया था कुल मिलाकर थर्टीन चैप्टर्स हैं और उन्हीं थर्टीन चैप्टर्स में से आज हम सेकेंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। तो प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन क्या होता है, हमने आपको सिलेबस में भी काफ़ी सारी बातें इसके बारे में बताई थी। देखिए, त्रिकोणमितीय जो फलन है ये आप टेंथ में भी पढ़े हैं, इलेवेंथ में भी पढ़े हैं, लेकिन यहाँ पर एक वर्ड और ऐड कर दिया गया है यहाँ पर आगे प्रतिलोम। तो प्रतिलोम का मतलब सीधे सीधे आप इतना समझ लीजिए कि इसका मतलब होता है इनवर्स, मतलब कि बोलते हैं इसको उल्टा। आपने वहां पर पढ़ा था sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta. यहाँ पर क्या होगा, उसका इनवर्स हो जाएगा। इनवर्स मतलब क्या होगा, इस तरीके से पावर में क्या लगा होगा, माइनस वन लगा होगा, ठीक है। जैसे कि साइन की पावर ऊपर माइनस वन लगा होगा, कॉसेक के ऊपर ये देखिए माइनस वन लगा है, कॉट के ऊपर लगा है, मतलब कि अगर क्या होगा, पावर में क्या होगा, पावर में माइनस वन अगर लगा है तो उसे ही हम क्या पढ़ते हैं, इनवर्स पढ़ते हैं, ठीक है। अब ये इनवर्स का हमने आपको बता दिया, प्रतिलोम का मतलब इनवर्स है। आप पूरे चैप्टर में इनवर्स के बारे में पढ़ेंगे और पूरा चैप्टर त्रिकोणमितीय का है, मतलब आपको साइन, कॉस, टेन यही सारी चीजें देखने को मिलेंगी। और इस चैप्टर की खास बात हमने आपको भी ये भी बताई थी कि अगर आप इसके फॉर्मूले अच्छे से याद कर लेते हैं तो भाई ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इसीलिए आज के क्लास में हम आपके लिए कुछ फॉर्मूले लेकर आए हैं। तो भाई पहला काम आपका यही है कि आप जो है इसके फॉर्मूले अच्छे से ध्यान से पहले सुनिएगा, फिर समझिएगा, उसके बाद ही इसे नोट करिएगा, क्योंकि अगर आपने समझे नहीं और ऐसे ही नोट करने लगे तो आप जो है आपका गलत हो सकता है। तो इसलिए अच्छे से पहले समझ लीजिए, फिर उसके बाद अपने नोट्स बनाइएगा, उसमें लिख लीजिएगा। अब चलिए बताते हैं एक एक करके फॉर्मूले, फिर आगे आपको इसके सवाल भी सॉल्व कराए जाएंगे अगले क्लास में। तो देखिए आज का हमारा जो पहला फॉर्मूला है ये है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। अब आप इसको माइनस पावर में माइनस वन मत पढ़िएगा, क्योंकि क्या पढ़ रहे हैं, प्रतिलोम, तो इसको आप क्या पढ़ेंगे, साइन इनवर्स एक्स। क्या पढ़ेंगे, साइन इनवर्स एक्स प्लस का कॉस इनवर्स एक्स बराबर पाई बाई टू। तो भाई ये वैल्यू होती है और आपको याद होनी चाहिए, बहुत बेसिक फॉर्मूला है कि साइन इनवर्स एक्स और कॉस इनवर्स एक्स अगर आप इसका एडिशन करते हैं, मतलब कि जोड़ते हैं, तो ये वैल्यू किसके बराबर आती है, पाई बाई टू के बराबर आती है, ठीक है। पाई बाई टू का मतलब होता है नाइन्टी डिग्री, ठीक है। इतना समझ में आ गया। आपने इसी तरीके से फॉर्मूले पढ़े होंगे, टेंथ क्लास में सारी समीकरणें पढ़ी होंगी, जैसे कि होती है sine sine square theta plus cos square theta is equals to one. इसी तरीके से तीन सर्वसमिकाएं कुल मिलाकर होती हैं, फिर वहीं से हम फॉर्मूले और आगे निकाल लेते हैं। और होती है सेक स्क्वायर थीटा माइनस का tan square theta is equals to one, और एक इसमें आती है हमारी कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का cot square theta is equals to one. तो कुल मिलाकर ये तीन सर्वसमिकाएं थी वहां पर हमने पढ़ी, वहीं से हमने फॉर्मूले और बना लिए, उनसे दो दो और फॉर्मूले बन गए। और इसी तरीके से ये यहाँ पर ये तीन फॉर्मूले हैं। पहला तो जिनमें से बता दिया sine inverse x plus cos inverse x बराबर वन, सॉरी पाई बाई टू। वहां पर क्या था, साइन स्क्वायर थीटा क्या था, एक बार हम आपको लिखकर बता देते हैं। वहां पर था भाई साइन स्क्वायर थीटा, भाई आप थीटा एंगल में ले लीजिए या एक्स एंगल में ले लीजिए, बात वही है। अब कोई भी मान लेते थीटा है, फाई है, एक्स है, एंगल में क्या है, इससे क्या ही फर्क पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले क्या था सरसमिका में, पहली सरसमिका हमारी थी sine square theta plus cos square theta बराबर वन, यही तो थी। यहाँ पर क्या हुआ भाई, ये स्क्वायर, ये जो पावर जब टू लगी होती है उसे स्क्वायर पढ़ते हैं, तो यहाँ पर स्क्वायर को हटा दिया, क्या लगा दी, माइनस वन पावर लगा दी, यानी कि इनवर्स कर दिया। तो ये किसके वैल्यू बराबर होगी, पाई बाई टू के। तो ये हो गया sine sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। देखिए काफ़ी डिटेल में फॉर्मूले इसीलिए आपको बता रहे हैं ताकि आपको आने वाले टाइम तक, काफ़ी टाइम तक आपको याद रहे, साथ साथ में बोलते रहिएगा तो आपको याद भी होता रहेगा। देखिए इसी तरीके से अगला क्या है, tan inverse x plus cos cot inverse x बराबर पाई बाई टू, और तीसरा है कॉसेक इनवर्स एक्स प्लस का सेक इनवर्स एक्स बराबर पाई बाई टू। ये तीनों आपस आप एक साथ ही याद करेंगे। कैसे याद करेंगे, देखिए साइन और कॉस हमेशा साथ में रहेंगे। फिलहाल वैसे तो आपने पढ़ा होगा साइन एक्स बराबर होता है वन अपॉन कॉसेक, मतलब कि साइन और कॉसेक आपस में जो होते हैं एक दूसरे के आप कह सकते हैं भाई बहन टाइप। लेकिन यहाँ पर क्या है, साइन और कॉस, ये गलत मत करिएगा, साइन और कॉस साथ में रहेगा जैसा हमारा सर्वसमिका में साथ था, ठीक है। अगले में टेन और कॉट साथ में रहेगा और थर्ड वाले में क्या होगा, कॉसेक और सेक साथ में रहेगा। ये वही सारी चीजें जो हमने आपको सर्वसमिका आप पहले पढ़कर आए हैं, जो भी बात बता दी आपको, ठीक है। उसके बाद कुछ ये और फॉर्मूले, ये तीन फॉर्मूले भाई बहुत आपके हो सकता है ऑब्जेक्टिव में भी पूछ लिया जाए कि भाई बताइए कि tan inverse x plus cot inverse x is equals to क्या होता है, तो बताना होगा क्या होता है, किसके बराबर वैल्यू होती है, पाई बाई टू के। उसके बाद अगला है साइन इनवर्स, साइन इनवर्स, ये जो एंगल में क्या लिखा हुआ है वन अपॉन एक्स, मतलब कि ये एक्स का एंगल उल्ट पलट दिया है, मतलब एक्स ये है, इसके नीचे कुछ नहीं होता है तो वन होता है। एंगल को क्या किया हमने उल्टा कर दिया, उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स। तो साइन इनवर्स जब भी इस तरीके से वन अपॉन एक्स आपको दिखेगा सवालों में, आप उसे डायरेक्ट चेंज कर देंगे किसमें, कॉसेक इनवर्स एक्स में। अब भाई इसमें और इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पर तो भाई साइन और कॉस साथ में है, लेकिन यहाँ पर तो साइन और कॉसेक आ गया। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी। जैसे कि आपने पहले पढ़ा होगा पहले क्लास में कि साइन थीटा बराबर होता है वन अपॉन कॉसेक थीटा, ये पढ़ा था ना, तो वही है। अगर ये sine inverse one upon x है तो इसको किसमें आप कन्वर्ट कर देंगे, कॉसेक इनवर्स एक्स में। उसके बाद इसी तरीके से cos inverse one upon x होगा तो सेक इनवर्स आ जाएगा, और tan inverse one upon x होगा तो क्या आ जाएगा, कॉट इनवर्स एक्स आ जाएगा। तो ये भी आपस में इंटर, आपस में आप जो एक साथ फॉर्मूले याद करिएगा, ये तीन आप आपस में एक साथ फॉर्मूले याद करिएगा। फिर कुछ फॉर्मूले यहाँ पर देखिए और भी लिखे हुए हैं कि साइन इनवर्स माइनस एक्स। अब ये देखिए ये जो एंगल, ये जो चल रहा है, ये जो ब्रैकेट में लिखे होते हैं, ये क्या होते हैं भाई, एंगल होते हैं। एंगल का मतलब है ये कोण है, यहाँ पर भाई एक्स की जगह पर थीटा भी आ सकता है, फाई भी आ सकता है, भाई कुछ भी एंगल में हो उससे क्या ही फर्क पड़ता है, हमें तो इधर वाली चीज़ से मतलब है, क्योंकि जब आपको इधर वाली चीज़ पता होगी तभी तो आप उसको कन्वर्ट करेंगे ना। तो यहाँ पर क्या लिखा है, साइन इनवर्स माइनस एक्स, अगर इसी जगह पे हम थीटा लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का साइन इनवर्स थीटा, यही तो हो जाएगा।
एक्स चल रहा है यहाँ पर तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। ये ये जो जितने हमने यहाँ से यहाँ तक ये जो फॉर्मूले लिखे हैं ये भी आपको साथ में याद करने पड़ेंगे। कैसे, ये देखिए sine inverse minus theta, cos inverse minus theta, tan inverse minus theta, cosec inverse minus theta, sec inverse minus theta और कॉट इनवर्स माइनस थीटा। इसको याद करने का भी तरीका बताते हैं। ये देखिए, ये साइन है, ये साइन है, कॉस है, इधर भी कॉस है, टेन है, इधर भी टेन है, कॉसेक है, इधर भी कॉसेक है, सेक है, सेक है, कॉट है, कॉट इनवर्स है। मतलब जो इधर लिखा हुआ है सेम उधर भी वही लिखा हुआ है। अब आपका पहला काम है हर जगह माइनस लगा दीजिए। ये देखिए हमने हर क्या किया, हर जगह माइनस लगा दिया, लगा दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको जहाँ पर पहले सी, पहला वर्ड आपको देखना है सी, क्या देखना है सी। तो भाई पहला वर्ड सी कहाँ पर है, ये देखिए आप ये देख सकते हैं कॉस, कॉस का का ले लीजिए सी है कि नहीं, तो यहाँ पर कॉस में क्या आ जाएगा, आगे बस पाई आ जाएगा, क्या आ जाएगा, पाई आ जाएगा। यहाँ पर देखिए कॉस का उल्टा अब क्या होता है, तो कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक होता है। जब कॉस में आगे पाई आ रहा है तो भाई सेक भी क्यों पीछे रहे, ये भी आगे अपने पाई लगाएंगे, तो ये भी इन्होंने भी अपने आगे पाई लगा लिया। क्यों, क्योंकि कॉस जब ये है तो उसका उल्टा सेक होगा तो उसके भी आगे पाई हो जाएगा। याद हो गया फॉर्मूला। उसके बाद एक और फॉर्मूला होता है जिसमें आगे पाई आता है कौन, एक किया जाता है कॉट वाला, ठीक है, क्योंकि इसमें भी आगे क्या है का, मतलब सी है। लेकिन यहाँ पर आप मत उल्टा कर दीजिएगा कि भाई कॉट है तो कॉट का उल्टा टेन हो जाएगा, तो यहाँ पर भी आप पाई लगा दे तो भाई वो गलत हो जाएगा। ये छोटा है, टेन बड़ा है। आपने क्या पढ़ा है, साइन, कॉस और टेन, ठीक है। तो ये जो है ये आपको देखने हैं। उसके बाद उसके इसके इसका उल्टा कॉसेक, फिर ये सेक, फिर ये कॉट, ये मेजर होते हैं, तो ये आप याद रखिए, ठीक है। तो सब में सबसे पहले हमने आपको बताया जो भी इधर चीजें चल रही हैं वो ही उधर चलेंगी, माइनस लगा के आपको लिखना होगा किन किन में पाई है, तो वो चीज केवल आपको याद रखनी होगी, क्योंकि काफी बच्चे यही भूल जाते हैं किस किस में आपको आगे पाई करना होगा। तो ये देखिए हम इधर टिक लगा दे रहे हैं, ये देखिए कॉस वाले में आगे पाई लगेगा, कॉस का उल्टा क्या होगा, सेक में पाई लगेगा और लास्ट में कॉट में पाई लगेगा, ठीक है। तो ये जो तीन फॉर्मूले ऐसे हैं जिनमें आगे पाई लगता है और बाकी सब में माइनस लगा के जो इधर लिखा हुआ है वही लिख दिया। लेकिन ये काम आप कब करेंगे, जब एंगल में क्या चल रहा होगा, माइनस का एक्स, मतलब कि एंगल जब आपका निगेटिव चल रहा होगा तब आप ये वाला फॉर्मूले का यूज करेंगे। कहीं पर भी आपको दिखा है एंगल में ये चल रहा है माइनस, तो आपने डायरेक्ट वहां पर फॉर्मूला खोल दिया, ठीक है। तो जब फॉर जब हम आपको सवाल लगवाएंगे तो वहां पर ये फॉर्मूले यूज होंगे, तो इसलिए याद करिएगा। उसके बाद ये कुछ दो फॉर्मूले और हमने लिखे हैं, साइन और ब्रैकेट में लिखा हुआ है साइन इनवर्स एक्स। तो हमेशा याद रखिए कि जब भी दोनों एक जैसे लिखे हैं, लेकिन यहाँ पर पावर कितनी है, माइनस वन, और यहाँ पर अगर हम पावर की बात करें कुछ नहीं पावर है तो कितनी है, वन है। तो पावर आपने पढ़ी होगी कि गुणे में जुड़ जाती है, तो भाई वन और प्लस और ये जोड़ दीजिए इसे, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, तो क्या आ जाएगा, जीरो। मतलब कि ये साइन और साइन इनवर्स आपस में कैंसिल हो जाएंगे। भाई ये कैंसिल करके दिखाइएगा नहीं तो वरना गलत हो जाएगा।
जब कभी भी त्रिकोणमितीय में आप कोई भी फ़ंक्शन को कैंसिल नहीं कर सकते हैं, मतलब कि काट नहीं सकते हैं। लेकिन आपको बता दिया है, अगर दोनों फ़ंक्शन सेम है, एक में इन्वर्स लगा है और एक इसी तरीके से सिंपल ही फॉर्म में लिखा हुआ है, तो आप उनको मान लेंगे, उन्हें कैंसिल कर देंगे, बचा हुआ जो भी एंगल है वो आ जाएगा। इसी तरीके से देखिए कॉस है, कॉस इनवर्स है, तो ये आपस में कैंसिल हो गए, कैंसिल मत करिएगा, लेकिन बता दिया है, ठीक है, कैंसिल करके मत दिखाइएगा, ये ऐसे ही लिखिएगा। तो ये एंगल में क्या चल रहा है, एक्स, तो ऐसे ही आ गया। ऐसे जो बाकी के बचे हुए हैं वो भी वैसे ही होते हैं। जैसे कि बात करें, यहाँ पर हमने लिख दिया है टेन और लिख दिया है टेन इनवर्स एक्स, तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आएगा। भाई टेन और टेन इनवर्स आपस में कैंसिल होगा, क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। एक्स नहीं चल रहा है, ये मान लेते हैं थीटा चल रहा है, तो आंसर क्या आ जाएगा, थीटा आ जाएगा। इसी तरीके से बाकी के सेक कॉसेक ऐसे सेम होते हैं, बस आपको मेन तरीका याद होना चाहिए। तरीका बता दिया है कि अगर इनवर्स चल रहा है और साथ में जो हमारा मेन फंक्शन होता है, दोनों अगर एक जैसे हैं और आपस में आप क्या करेंगे, पावर जोड़ दीजिए, कैंसिल हो जाएगी, दिखने में ही आपको लग रहा है, तो जो एंगल बचा हुआ है वो आ जाएगा। तो आज के क्लास में हमने आपको कई सारे आज फॉर्मूले बता दिए, कुल मिलाकर आज 14 फॉर्मूलों पे हमने बात करी है। कुछ फॉर्मूले इसके और बचे हैं, वो भी हम आपको सारे बता देंगे और उसके बाद ही हम इसका चैप्टर शुरू करेंगे, क्योंकि इसके चैप्टर जो है वो हमने आपको बताई ही है कि फॉर्मूले याद रखेंगे तो आप सवाल भी लगा लेंगे, तो इसीलिए फॉर्मूले पे पहले काम कर लेते हैं, उसके बाद सवालों पर भी काम करेंगे। और देखिएगा, अगर आप ये सारे फॉर्मूले याद कर लेते हैं तो भाई ये गारंटी है कि कल जब हम आपको इसके एक सवाल की ओर चलेंगे तो आप खुद इसके सवाल लगा लेंगे, ठीक है। तो इसीलिए इनको नोट कर लीजिएगा, अगले क्लास में मिलेंगे तो कुछ और फॉर्मूले पे बात करेंगे। तो इस क्लास में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।